हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का Volcano IAS के करंट अफेयर के डिस्कशन में। तो स्टूडेंट्स, आज का जो करंट अफेयर का जो हमारा डिस्कशन है उसे हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम, हम बात करेंगे हमारे फर्स्ट टॉपिक के बारे में, वो है बजट से रिलेटेड। तो स्टूडेंट्स, जो बजट है इसमें जो भी इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट के द्वारा प्रपोज किया गया है हर एक सेक्टर, चाहे डिफेंस हो चाहे एग्रीकल्चर हो, इन सब के बारे में आपको जो एडिटोरियल हैं, जो आर्टिकल्स हैं, वो कंटिन्यू एक एक डेढ़ मंथ आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो इसके बारे में जो डिटेल एनालिसिस है वो हम कंटिन्यू आपको अपडेट करते रहेंगे रेगुलरली, जब भी कोई न्यूज़ इसके बारे में रिलेटेड होगी किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड। अगर हम बात करें बजट के इम्पोर्टेंट फैक्ट्स की, तो वो आज हम डिस्कस करते हैं। जो इम्पोर्टेंट फैक्ट ये हैं बजट के कि बजट को जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसका जो आर्टिकल 112 है, आर्टिकल 112 है, 112 इस आर्टिकल के अंदर में बजट को as a annual financial statement के रूप में कहा गया है कि बजट एक एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट होता है कि हमारे आने वाला जो साल है उसके अंदर फाइनेंस को किस तरीके से एक्सपेंडिचर किया जाएगा, किस तरीके से खर्च किया जाएगा गवर्नमेंट के द्वारा, तो वो सब यहाँ पे बताया जाता है। गवर्नमेंट की क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉलिसी होने वाली हैं उनके बारे में बात की जाती है बजट के अंदर। तो इसको एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट कहा गया है। ये आपको पता होना चाहिए। upsc के द्वारा एक बार क्वेश्चन पूछ लिया गया है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड। अगर हम बात करें कि बजट को प्रिपेयर कौन करता है, तो एक सेपरेट बजट का एक डिवीजन होता है। बजट का डिवीजन जो basically department of economic affairs के अंदर आता है, जो फाइनेंस मिनिस्ट्री का ही एक पार्ट है। तो फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर एक डिपार्टमेंट है इकोनॉमिक अफेयर्स, उसी का एक डिवीजन है बजट डिवीजन, उसके द्वारा पब्लिश किया जाता है बजट। स्टूडेंट्स, बजट को काफ़ी सीक्रेसी के वे में यहाँ पे प्रिपेयर किया जाता है और जब उसको प्रिपेयर होने के बाद में जस्ट बिफोर द, जैसे ही बजट प्रेजेंट करना होता है उससे पहले एक सेरेमनी होती है फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर में। उस सेरेमनी को बोलते हैं हलवा सेरेमनी। बेसिकली उसके अंदर फाइनेंस मिनिस्टर जो हलवा बनाया जाता है और वो सर्व किया जाता है। ये एक कस्टम है फाइनेंस मिनिस्ट्री का। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स बजट के इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स की, तो बजट के इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं एक्सपेंडिचर, रिसिप्ट और जो डेफिसिट के इंडिकेटर हैं उनके बारे में बात की जाती है। अब वो किसी भी ऑर्डर के अंदर इनको दिखाया, प्रेजेंट किया जा सकता है कि पहले डेफिसिट के जो इंडिकेटर्स हैं उनके बारे में बात कर दी जाए, जो एक्सपेंडिचर के जो इंडिकेटर हैं, या कोई रिसिप्ट, हम जो पैसा है वो कहाँ से रिसीव करेंगे, किस तरीके से रिसीव करेंगे, तो उन सब के बारे में यहाँ पे जो बात है वो बताई जाती है बजट के अंदर में। इसके अलावा गवर्नमेंट के द्वारा जो पॉपुलर स्कीम्स हैं वो भी लॉन्च की जाती हैं काफ़ी सारी। अगर हम बात करें हमारा जो ये फिजिकल जो रूल है कि किस तरीके से जो बजट है उसको प्रेजेंट करना है, कितना यहाँ पे परसेंटेज रखना है, जीडीपी का जो फिजिकल डेफिसिट के किस तरीके से मेंटेन करना है, ये सब हमारा गाइडेड है। एक एन के सिंह कमेटी कॉन्स्टिट्यूट हुई थी 2016 में, और जो F R B M act है, फिजिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो हमारा एक्ट है, उसके अकॉर्डिंग ये बजट है जो गाइडेड होता है, उसके अकॉर्डिंग बजट को प्रेजेंट किया जाता है। गवर्नमेंट जो अपने टारगेट है वो यहाँ पे डिसाइड करती है। स्टूडेंट्स, इसी बजट के अंदर हमको डेप्ट टू जीडीपी रेशियो देखने के लिए मिलता है कि हमारा जो जो हमारा जो कर्जा है हमारे गवर्नमेंट के ऊपर में, उसका जीडीपी के रेशियो के अकॉर्डिंग कितना उसको रखना है। Physical deficit ratio with the GDP देखने के लिए मिलता है और revenue deficit with the GDP ratio हमको देखने के लिए मिलता है। ये एन के सिंह कमेटी के द्वारा प्रपोज किए गए हैं 2016 के समय। तो इसके थ्रू हमको देखने के लिए मिलता है कि बजट को बेसिकली यहाँ पे एक बैलेंस वे में प्रेजेंट किया जा सके कि ज़्यादा यहाँ पे जो डेप्थ है वो ना क्रिएट हो किसी भी एक कंट्री के लिए। तो इकोनॉमी को बैलेंस करने के लिए ये जो एन के सिंह कमेटी के द्वारा ये प्रपोज किया गया था। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स हमारे इस साल का जो बजट है वो प्रेजेंट किया गया है उसके बारे में, तो बजट के सेवन प्रायोरिटीज हैं, सप्तऋषि वे में इसको प्रेजेंट किया गया है। अमृतकाल के अंदर जो बजट है उसको प्रेजेंट किया गया है। अगर मेन विजन्स की बात करें तो यहाँ पे यूथ को अपॉर्चुनिटी देनी है, मतलब कि एम्प्लॉयमेंट का जनरेशन करना है। इसके अलावा जॉब क्रिएशन और ग्रोथ की बात की गई है कि कंट्री ग्रोथ कैसे करे। और इसके अलावा माइक्रो स्मॉल हमारी जो इकोनॉमी के जो सेक्टर्स हैं, जिसमें एमएसएमई सेक्टर है, उनको स्टेबलाइज करके रखना है, उनको स्ट्रॉन्ग और स्टेबलाइज वे में एक एंटिटीज क्रिएट करनी है। बजट को यहाँ पे सप्तऋषि प्रायोरिटीज़ के ऊपर रखा गया है कि सात इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी रखी गई हैं गवर्नमेंट के द्वारा। इंक्लूसिव डेवलपमेंट सबसे इम्पोर्टेंट है कि हर एक सेक्टर के अंदर, हमारे समाज के अंदर जो ऐसे वर्ग हैं जिनको कोई भी फैसिलिटी नहीं है, उनको भी मेन स्ट्रीम में लाना है, उनको भी कोई ना कोई बेनिफिट देके उनको यहाँ पे अपलिफ्ट करना है। तो इंक्लूसिव डेवलपमेंट की बात की गई है। इसके अलावा यहाँ पे बात की गई है यूथ पावर की, फाइनेंशियल सेक्टर की, ग्रीन ग्रोथ की भी बात की गई है। प्रेजेंट समय में जो क्लाइमेट चेंज के जो इश्यूज हैं उनको डील करने के लिए ग्रीन ग्रोथ सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आप देखिए कि गवर्नमेंट के द्वारा ग्रीन हाइड्रोजन मिशन है या काफ़ी सारे जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो इनिशिएटिव्स हैं वो स्टार्ट किए जाते हैं साल भर के अंदर, जिससे ग्रीन ग्रोथ है वो देखने के लिए मिले, क्लाइमेट चेंज को हम टैकल कर पाएँ, उसको यहाँ पे फेस कर पाएँ अच्छे से। इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट की बात की गई है। इसके अलावा अनलीजिंग टू अनलीजिंग द पोटेंशियल की बात की गई है, जो हमारा पोटेंशियल है उसको यहाँ पे यूज़ करने की बात की गई है। यूथ पावर आपको पता ही होगा, इंडिया के अंदर जो यूथ का जो मीन एज है वो काफ़ी सही है, तो हमको यूथ जो हमारा डिविडेंट है, डेमोग्राफिक डिविडेंट, उसको यूज़ करने की ज़रूरत है। तो ये सब बजट की सेवन प्रायोरिटीज़ हैं जिसको सप्तऋषि प्रायोरिटीज़ के अंदर गवर्नमेंट के द्वारा रखा गया है। अमृतकाल के इस विजन के समय में हमने ये बजट है जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा प्रेजेंट किया गया है।
अगर हम बात करें स्टूडेंट्स जो बजट है उसको लोकसभा के अंदर प्रेजेंट किया जाता है, जो लोकसभा होती है उसके अंदर इसको प्रेजेंट किया जाता है। तो यहाँ पे अगर पूछा जाए कि क्या राज्यसभा के अंदर इस बजट को प्रपोज किया जाता है या नहीं किया जाता है, हाँ राज्यसभा के अंदर जो बजट है उसको लेट डाउन किया जाता है। बट अगर हम बात करें वोट ऑन डिमांड की तो राज्यसभा के पास कोई भी पावर नहीं है कि वहाँ पे वोट ऑन डिमांड कर सके बजट के अंदर किसी भी अपने डिपार्टमेंट के लिए, किसी भी अपनी मिनिस्ट्री के लिए। तो राज्यसभा के पास में वोट ऑन डिमांड की जो पावर है वो नहीं है, वोट ऑन डिमांड की जो पावर है वो नहीं है राज्यसभा के पास में। इसके अलावा स्टूडेंट्स आपको पता होना चाहिए कि कोई भी जो मनी है, no money can be withdrawn, नहीं निकाला जा सकता जब तक कि जो अप्रोप्रिएशन बिल है वो दोनों हाउसेज से अगर पास नहीं होगा तो आप कोई भी मनी है वो विड्रॉ नहीं कर सकते हो। तो अप्रोप्रिएशन बिल को पास कराने के लिए राज्यसभा की एक इम्पोर्टेंस है कि दोनों हाउसेज से आपको जो बिल है वो पास करवाना होगा। तो ये बजट से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स है जिनको हमने डिस्कस किया। नेक्स्ट टॉपिक की अगर हम बात करें स्टूडेंट, नेक्स्ट टॉपिक है प्रधानमंत्री पीवीटीजी स्कीम के बारे में। हमारी गवर्नमेंट के द्वारा ये जो स्कीम है पीवीटीजी बेसिकली पार्टिकुलरली जो वनरेबल ट्राइबल ग्रुप हैं उनके डेवलपमेंट मिशन से रिलेटेड हमारे मिनिस्टर के द्वारा ये प्रपोज किया गया है कि पीवीटीजीज को यहाँ पे बेटर वे में प्रेजेंटेशन दिया जाए, उनको अपलिफ्ट किया जाए। अब ये पीवीटीजी क्या होते हैं, कहाँ पे ये पाए जाते हैं, ये हमारी न्यूज़ है कि उड़ीसा को यहाँ पे सबसे अच्छा बेनिफिट मिलेगा। उसके बिहाइंड में रीजन ये है कि टोटल हमारे यहाँ पे 75 पीवीटीजी जो ट्राइबल ग्रुप हैं वो मिलते हैं हमारे कंट्री में। उन 75 में से जो 13 ग्रुप हैं, जो 13 पीवीटीजी हैं वो उड़ीसा के अंदर पाए जाते हैं। सेकंड नंबर पे अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश में ये जो संख्या है वो 12 है, टोटल 12 पीवीटीजी वहाँ मिलती हैं। तो सबसे ज़्यादा जो बेनिफिट है वो उड़ीसा को देखने के लिए मिलेगा प्रधानमंत्री पीवीटीजी के लिए। यहाँ पे अगर हम बात करें पीवीटीजी बेसिकली जो ट्राइबल ग्रुप हैं उनका यहाँ पे डेवलपमेंट से रिलेटेड उनको यहाँ पे जो सेपरेट बेसिक फैसिलिटीज़ हैं हैबिटेशन की या कोई भी जो अदर फैसिलिटीज़ हैं जो गवर्नमेंट के द्वारा इनको प्रपो प्रोवाइड की जाएंगी। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स पीवीटीजी की, पीवीटीजी ये जो वर्ड है वो किस तरीके से एग्जिस्टेंस में आया, तो स्टूडेंट्स पीवीटीजी बेसिकली हमारी जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उसी के अंदर ऐसी कुछ ट्राइब जो काफ़ी ज़्यादा वल्नरेबल हैं और इनकी संख्या इंडिया के अंदर 8.6% के आसपास टोटल इंडियन की पॉपुलेशन के अंदर देखने के लिए मिलती है। नाइनटीन, नाइनटीन सेवेंटी थ्री के समय एक कमीशन है वो कॉन्स्टिट्यूट किया गया। कमीशन का नाम है देबार कमीशन। तो आपको नाम पता होना चाहिए कि 1973 में जब ये देबार कमीशन आया था तो हमारी जो सबसे ज़्यादा वल्नरेबल ट्राइब्स हैं उनका नाम उनके द्वारा पीटीजी कर दिया गया था। PTG means primitive tribal group उनका नाम किया गया और कुछ ट्राइब हैं उनको यहाँ पे आइडेंटिफाई किया गया है।
इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम बात करें 2006 में फिर गवर्नमेंट के द्वारा पीटीजी का नाम है जो पीवीटीजी के रूप में चेंज किया गया, पार्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप उनको बनाया गया है। हमारी ट्राइबल मिनिस्ट्री के द्वारा काफ़ी सारे इनिशिएटिव्स लिए जाते हैं। टोटल 75 ट्राइबल पीवीटीजी हमारे यहाँ पे इंडिया में प्रेजेंट हैं। तो टोटल 75 है, हाईएस्ट नंबर यहाँ पे उड़ीसा से हैं और फिर उसके बाद में सेकंड नंबर पे है Andhra Pradesh. Sorry student, second number है आंध्र प्रदेश, नॉट अरुणाचल प्रदेश। मैंने अभी गलत बोल दिया था कि अरुणाचल प्रदेश है। तो आपको यहाँ पे upsc के द्वारा 2019 में ये क्वेश्चन पूछ लिया गया था। 2019 में ये क्वेश्चन पूछ लिया गया था कि कौन से स्टेट में जो पीवीटीजी की जो संख्या है वो कितनी है। अब आप मेरे को यहाँ पे एक कमेंट सेक्शन के अंदर बताना कि जो अंडमान और निकोबार जो आइलैंड है उसके अंदर जो पीवीटीजी हैं वो कौन-कौन सी हैं, क्योंकि अंडमान और निकोबार प्रेजेंटली न्यूज़ के अंदर है। एक तो पराक्रम दिवस पे आप देखिए गवर्नमेंट के द्वारा 21 जो जिन आइलैंड्स के नेम नहीं थे वो हमारे परमवीर चक्र के अवार्डी हैं, उनके नाम पे रखे गए हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम बात करें प्रेजेंटली जो निकोबार आइलैंड है वो इन्वायरमेंटल वे से न्यूज़ के अंदर है। गवर्नमेंट का प्रपोज है उसको स्ट्रेटजिक इंपॉर्टेंस के रूप में डिक्लेयर करने के लिए वहाँ पे एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को भी डी नोटिफाई किया गया है। तो इस वजह से आपको पता होना चाहिए। तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर बताना कि अंडमान निकोबार के अंदर कौन-कौन सी पीवीटीजी हैं, कौन-कौन सी पीवीटीजी हैं जो पाई जाती हैं, उसके बारे में आप बताओगे। अगर हम बात करें ट्राइबल मिनिस्टर के द्वारा, ट्राइबल मिनिस्ट्री के द्वारा यहाँ पे development of particular vulnerable tribal group से रिलेटेड एक्सक्लूसिव काफ़ी सारे जो प्रोग्राम हैं उनको इम्प्लीमेंट किया गया है, जिसके अंदर काफ़ी सारे इनिशिएटिव्स आपको साल भर में देखने के लिए मिलते हैं। तो सबसे ज़्यादा पीवीटीजी कहाँ पाई जाती हैं? उड़ीसा में। सेकंड नंबर है आंध्र प्रदेश के अंदर ये पाई जाती हैं सेकंड नंबर पे। अगर हम बात करें स्टूडेंट नेक्स्ट टॉपिक की, नेक्स्ट टॉपिक है डिजिटल इंडिया का जो हमारा एक मिशन है उसके थ्रू बजट के द्वारा, बजट के अंदर बेसिकली हमारे काफ़ी सारे इनिशिएटिव्स के थ्रू डिजिटल पुश देने की कोशिश की गई है, उनको डिजिटलाइज करने की कोशिश की गई है, जिसके अंदर सबसे पहले हमारी है भारत श्री नाम का एक स्कीम है जिसे लॉन्च किया गया है। अब ये भारत श्री क्या है, भारत श्री के अंदर क्या किया जाएगा, जितने भी हमारे जो इंस्क्रिप्शंस हैं उनकी जो रिपोजिटरी है वो यहाँ पे क्रिएट की जाएगी डिजिटल वे में। अब ये हैदराबाद के अंदर इसको क्रिएट किया जाएगा, हैदराबाद के अंदर जो भारत श्री है उसको सेटअप किया जाएगा। इसका टारगेट ये है कि डिजिटल जो एपिग्राफिक म्यूजियम है उसको क्रिएट करना, डिजिटलाइजेशन करना है। वन लाख के आसपास जो एंशिएंट इंस्क्रिप्शंस हैं उनको फर्स्ट स्टेज के अंदर वन लाख के आसपास जो इंस्क्रिप्शन है उनको यहाँ पे डिजिटलाइज करना है, डिजिटल वे में उनको प्रिजर्व करके रखना है। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम बात करें नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी क्रिएट की जाएगी जो चिल्ड्रंस के लिए है, एडोलसेंट्स के लिए है। तो ये लाइब्रेरी बेसिकली यहाँ पे जो रीड कर सके डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज के अंदर में डिफरेंट डिफरेंट टाइप की जो किताबें हैं वो यहाँ पे अवेलेबल हो सकेंगी। ऐसे लोग जिनको बुक्स नहीं हैं तो वो यहाँ पे डिजिटल वे में जाके रीड कर सकेंगे।
एग्रीकल्चर सेक्टर का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको भी डिजिटल पुश देने की कोशिश की गई है। Digital public infrastructure for agriculture create किया जाएगा, जिसके अंदर यहाँ पे बेसिकली एग्रीकल्चर से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है, फा-, फार्मर सेंट्रिक जो सॉल्यूशंस हैं वो सब प्रोवाइड किए जाएंगे, डिजिटलाइज इनको किया जाएगा। तो ये हमारा डिजिटल इंडिया मिशन के थ्रू, बजट के थ्रू डिजिटल पुश देने की कोशिश की गई है, उसके बारे में हमने डिस्कस किया। इसमें भारत श्री है, एक पीएम श्री योजना भी है, स्कूल एजुकेशन से रिलेटेड है, वो भी आपको पता होना चाहिए कि पीएम श्री स्कीम क्या है, तो आप उसके बारे में ज़रूर रीड करना। इसके अलावा पीवीटीजी के बारे में डिस्कस किया, उनको प्रधानमंत्री पीवीटीजी जो यहाँ पे मिशन है उसको लॉन्च किया गया है, पीवीटीजी का जो स्थिति है उसको अपलिफ्ट करने के लिए, उनकी स्थिति में सुधा-, सुधार करने के लिए। बजट के बारे में हमने डिस्कस किया, हमने डिस्कस किया कैसे राज्यसभा है जिसके पास वोट ऑन डिमांड की पावर नहीं है, बट अप्रोप्रिएशन जो बिल है, जो अप्रोप्रिएशन जो बिल है वो यहाँ पे राज्यसभा से ही अगर पास होगा और लोकसभा से भी पास होगा, जब ही आप मनी है वो विड्रॉ कर सकते हो। तो बजट का जो मनी विड्रॉ करने के लिए आपको अप्रोप्रिएशन बिल है वो पास करवाना होगा। बजट को लेट डाउन किया जाता है राज्यसभा के अंदर भी हमारे प्रेसिडेंट के द्वारा। आर्टिकल 112 है बजट से रिलेटेड, और डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स का जो बजट डिवीजन है उसके द्वारा बजट बनाया जाता है। तो स्टूडेंट्स, ये आज का करंट अफेयर का डिस्कशन था। हम आपसे कंटिन्यू इसी तरीके से अपडेट करते रहेंगे। Thank you students, thank you very much.